डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्ते डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी च्योतिर मैं परेसर ना चेतरन स््टूडियो मा थी, क्यों आशना त्रेहान आपनु श्वागत करूशुए. आजे आपडे SYB.com नो एक विशे, Accounting and Finance विशे महISA ती मेड़शुँ. तेनु एकम नाणानो स्त्रोड विशे आपने आजे जानीशु अने आ एकमने समाप्त कर्वानी प्रयत्न करीशु। आ एकममा आपने लांबा गाडाना भंडोड विशे जाने वहतु। तेना अर्थ तेने डिसाइड करता ना परीबडो अने तेनी लाक्ष निता। पछी आपने लांबा गाडाना भंडोड ने स्थानो अक्वायर करवाना स्थानो जोया हता। जे हता इकविटी शेर, प्रेफरेंस शेर अने डिबेंचर्स। इकविटी शेर्स विशे अने प्रेफरेंस शेर्स विशे आपडे अगावन लेक्चर्स माँ जाने लीदो जे। हवे आजना लेक्चर मा आपड़े इनु तफावत पूरू करीशू अने डिबेंचस ने समझवानों प्रयातना करीशू अने आ चैप्टर ने समाप्ट करवानी कोशिश करीशू तो चालो हवे आपड़े इकविटी औने प्रेफरेंस शेयर वचे नों तफावत जोए अने इकविटी औने प्रेफरेंस शेयर वचे नों तफावत डिविडेंट अने मूडी परत मेडववा अंगे जे शेर ने प्रेफरेंच शेर पच्छी अधिकार होए तिवा शेर ने इक्विटी शेर कहवामा आवे छे अने इक्विटी करता प्रेफरेंच ने पहलो अधिकार होए आ त्रण पोईंट आपड़े अगावन लेक्चन मां समझीज लिदा छे एठले आ फटाफट पूरुकरी ने आपड़े आगण चाली शुँँँँँँँद तो इक्विटी शेर होल्डर ने डिविडेंट ए अनिष्चित दरे मड़े छे औने प्रेफरेंश होल्डरों ने टेमने जे बस्तूओं असर करेचए तेमने तेज बस्तूओं मां तेमने बोल्वानों अत्वा मतापानों हक होयेचे प्रकार equity share ना कोई प्रकार होता न थी पंड preference share ना प्रकारों घणा बदा चे आपने अगाउन न लेक्षर मा है समझियू हतु आपने आ लेक्षर मा है ने रिवाइस करीशु preference share ना redeemable redeemable shares cumulative participating share जेवा प्रकारों होय चे जी आरे preference share यहना प्रकारों होई छे रिडिमेबल प्रेफरेंच शेर अने नोन रिडिमेबल प्रेफरेंच शेर शू हतू तो जो मुड़ी परत करवामा आवे प्रेफरेंच शेर होल्डरों नी मुड़ी परत करवामा आवसे तो एवा शेर होलडर ओंने, एवा शेर्ज ने, रिडिमेबल प्रेफरेंच चे वामा आपशे, अने जो एविच रिवस कुण ना होय, तो एने नॉन रिडिमेबल प्रेफरेंच चे वामा आपशे cumulative preference share एवाव shareholderों ने dividend मेडवान नो हक जतो रहतो नथी ज्यारे non cumulative preference share नो हक ए जतो रहे छे participating preference share एठली के equity shareholderों ने dividend आप या बाज जे नफो होए तेमा तेमने भाग आपवा मा आवशे और non participating मा एवी कई वस्तू न होए छे ज्यारे preference share द्वारा मोडी बिजो आपणे मोडी जोईए तो equity share द्वारा company लांबा गाडानी मोडी उभी करी शके छे ज्यारे preference share द्वारा company मध्यम गाडानी आने लांबा गाडानी मोडी उभी करी शके छे फई कली और पडिमिठी माध्यां जाया को साइ होगज बीमेंस्पुरृ प्रेफरेंगे तो जो प्रेफरेंशेज लेपिती सिलनके मध्यम गादा दुम एक लिएक होगज़ कर दो एक लिए ब playthrough करह। तो जाड़े कंपणी ये मध्यम गाड़ा नी मूड़ी नी जरूर होए त्याड़े कंपणी ये तो जो टाइम पीरेड छे एने ओच्छा करवामा आपसे हवे आपड़े छट्टू मुद्ध जोई ये तो छट्टो मुद्धो छे नाणा परत अंगे इक्विटी शेर पर कंपणी ना अस्तित्व दर्मियान नाणा परत करवामा आवता न थी सिवाए के मूड़ी घटाड़ों करवामा आवे तोज मूड़ी भाग करत मूड़ी भाग परत करी शकाए छे प्रेफरेंच शेर कंपणी ना पोता ना अस्तित्व दर्मियान नाणा परत करी शके छे तो ये नाणा परत अंगे तो इक्विटी शेर होलड़ों ने क्यारेक मूडी परत करवामा नथी आवे only and except तब त्यारे जारे कम्पनी समाप्थाई चे अने कम्पनी मूडी घटालों करे चे मूडी परत अंगे कम्पनी विसर्जन वक्ते प्रेफरेंट शेर होल्डरोंने मूडी परत करेया बाद जो मूडी वधे तो इक्विटी शेर होल्डरोंने करवामा आवशे अने कम्पनी विसर्जन वक्ते प्रेफरेंट शेर होल्डरोंने मूडी परत मेडववा अंगे इक्विटी शेर होल्डरों करता प्रथम हक होय छे तो जारे कम्पनी विसर्जित थाए त्यारे इक्विटी शेर होल्डरोंने पैसा मड़े एटे के तमनी मुड़ी वापाची थाए, के ना थाए, ए फिक्स न थी, कारणगे M नो सौथी छेल्लो हक छे, पंड प्रेफरेंट शेर होल्डरों ने पंड निष्चित न थी के मडशेच, पंड एक्विटी गरता तेमनो पहलो हक छे, एटले तमा M ना चांसेस वधार है छ लायकातना, संचालक बनवा माटे, इक्विटी शेर ने लायकातना शेर गणवा माँ आवे छे, एटले के क्वालिफिकेशन शेर्स, तो जो दमें इच्छो च्छो कोईपन कंपणी ना डारेक्टर बनवा माटे, तो एनी माटे तमने इक्विटी शेर होल्डर अज पड़ शे, संचालक बनवा माटे, प्रेफरेंड शेर ने लायकात शेर गणवा माँ आव तो नती, कारणगी तमें कंपणी चालक नार छो, तो जे कंपणी चालक होए, एने तो कंपणी ना साच्चु मालिक होवू जरूरी छे, अने एने वदू जोखम उठाववू, इटले, क्वालिफिकेशन अथवा लायकात शेर्ज माँ इकविटी शेर्ज नो समावेश थाय छे, अने प्रेफरेंड शेर्ज नो समावेश थातो न थी, बोनस की हक नो शेर, जो बोनस शेर्ज अने राइट शेर्ज, तो बोनस अथवा हक ना शेर आपी शके, कोने? केव अनेकेवल एक्विटी शेयर होल्डरों ने कम्पनी पोता ना एक्विटी शेयर होल्डरों ने बोनस अथवा हक ना शेयर आपी शके छे कम्पनी पोता ना प्रेफरेंच शेयर होल्डरों ने बोनस अथवा हक ना शेयर आपी शक्षे नहीं प्रेफ्रेंशेन ने नथी आपी शके पन इक्वीटी शेर होलडरोंने О mentioned ए आपी शके छे हवे आपने आगड़ चालिए अने जोखं तो कोणू जोखं ओचू होए छे अने कोणू जोखं वधारे होए छे duty share पर जोखम नू प्रमाण बधु होय चे, कारण के dividend तथा मूडी परत मेडववाननो हक सवती छेल्लों होयी चे, अने जारे बात करी आपने preference share नी, तो preference share पर जोखम नू प्रमाण ओचू होय चे, कारण के डिविडेंट तथा मूड़ी परत मेडववाननों हक इक्विटी शेर करता प्रथम होई छे तो एमने प्रथम हक माड़े छे एटले इक्विटी करता एमनों जोखा ओचू होई छे बजार किम्मत मा वदघट इक्विटी शेर पर 60 नूँ प्रमाण वधू होवा थी तेनी बजार किम्मत मोटी वदघट रहे छे तो एनी बजार किम्मत मा मोटी वदघट आवे छे कापिटल गेन नो चांसिस वधारे छे जो तम्हें शेर मार्केट मां इन्वेस्ट करो तो तम्हें वधू जोखम लईने एक्विटी मा जे वदघट होए छे तेने भाव मा जे वदघट होए छे ए प्रेफरेंस करता वधारे होए छे प्रेफरेंस शेर पर 60 नूँ प्रमाण ओछू होवा थी तेनी बजार किम्मत वदघट ओछी रहे छे संचालन मा अंकुष एक्विटी शेर होल्डरों कम्पनी ना संचालन मा पूर्तो अंकुष धरावे छे प्रेफरेंस शेर होल्डरों कम्पनी ना संचालन मा मर्यादित अंकुष दर्शावे छे कारण के एमने मर्यादित मता धिकार मड़े छे एक्विटी शेयर होल्डरों बद्धी बावतों मा तेमनों मत आपे छे, जारे के प्रेफरेंड शेयर होल्डरों बद्धी जवावतों मा तेमनों मत नती आपी शकता, तेयो केवड एवेज बस्तों मा अथवा एवाज टोपिक मा एमनों मत आपे छे, जे मा तेमने फरक पड रोकान कारो तो जे रोकान कारो वधू आवक और वधू जोखम इच्छता होए तेयो इक्विती शेहर मा रोकान करें छे जे रोकण कारों निश्चित वडतर अने मूडी नी सलामती इच्छता होए, ते वो प्रेफरेंच शेर मां रोकान करेचे तो जो तम्हें वधी आवक मांगो छो, तो वधी आवक साथे वधू रिस्क तो आवचीच अने, जो तम्हें तम्हारी आवकनी सुरक्षा मांगो छो, तो एवी सुरक्षा चैचे छे, एव तम्हारी आवकने आवची अची करी देचे तो जो तम्में एवा रोकन कार छो जो तम्में वधु आवक अने वधी जोखम उठाववा तयार छो तो तम्में इन्वेस्ट कर छो इक्विटी शेर्ज मा अत्वा तम्में इन्वेस्ट करी शको छो प्रेफरेंश शेर्ज मा जो तम्में एवी काई क्वस्तू जेमके तो equity shareholder ए दरेक कंपनी माटे जरूरी होय छे अन्ने दरेक कंपनी माटे equity share बहार पाडवा फरजियात छे दरेक कंपनी preference share बहार पाड़ी शके छे परंतु आ share बहार पाडवा फरजियात न होय मालिको, इक्विटी शेर होल्डरों कम्पनी ना मालिको गणाये छे, प्रेफरेंच शेर होल्डरों कम्पनी ना मालिको गणाता नत्ती आ थैयों, इक्विटी अने प्रेफरेंच नी वाल, बे सानो, नाडा ना स्रोत, एटले के लंबा गणानी मुडी, ना त्रण माथी, बे सानो आपणे भणी ली धा, जे छे, इक्विटी शेर अने प्रेफरेंच शेर, इक्विटी शेर वद्धू जोखम, पन वधी आवक, आ अने निश्चित डिविडेंड एटले के ओची आवग। आगण आपड़े जाली हैं अने जानिये त्रीजव स्थान जे छे डिबेंचर्स। हावे डिबेंचर्स एटले शू। एक्विटी शेर्से कंपणी ना मालिक। पण डिबेंचर होल्डर एक कंपणी ना लेंड दार एमालिक न थी तो ए आपड़ी लोन तरीके गणाशे। कंपणी पोतानी मूडी नी जरूरी याद शेर मूडी उपरान डिबेंचर द्वारा उभी करी शके छे। जो कंपणी ये 10 लाग नी डिमांड हती। एटले के 10 लाग रूपया नी जरूर हती कंपणी ने। अन्ने एमा थी कंपणी ये 5 लाग ना इक्विटी इशू करी दीधा, 1 लाग ना प्रेफरेंस इशू करी दीधा, हवे 4 लाग नी ये लोन पंड लई शके छे। अन्ने एट डिबेंचर्स पन इशू करी शके छे। एटले इक शेर्स करता जारे वधारे की मूडी नी जरूर होए। त्यारे आपणे एटले के कंपणी डिबेंचर्स इशू करे छे। डिबेन्चर द्फारा लाम्बा गाडानी मोडी जरूरियात संतोशी शकाये छे। जे कंपणी भविश्यमा त्यानाप जो जे कंपणी भविश्यमा स्थिर धरे व्याज आपवा नी अपेक्षा रागती होय। तेवी कम्पनियों डिबेंचर द्वारा लांबा गाड़ानी मोडी उपी करवानू पसंद करे छे, जो तमारी कम्पनी भविश्यम मा निष्चिक दरे व्याज आपवामा राजी नथी, एटले के तैयार नथी, तो एवी कम्पनी डिबेंचर इशू करवा नथी, जो तमारी कम्पनी राजी होए, कि तमे स्थीर आप दरे व्याज आपशो, तो ज तमे एटले के तमारी कम्पनी चे डिबेंचर इशू करवा नथी, आवी कम्पनी डिबेंचर पर नियमेत रीते व्याज चुकवा ख्षमता धरावती होए छे, अने डिबेंचर द्वारा उभी करवा मा आती मूडी लांबा गाडा नी होवा छता ते कायमी मूडी न थी, डिबेंचर अमुक समयनी मुदद बाद परत करी शकाए छे, जेमके आपडे जोईू हतू रीडीमेबल प्रेफरेंस येर मा, तो डिबेंचर मा पण एवू जो हे, डिबेंचर पण एक ताइम लिमिट थै पछी डिबेंचर होल्डरों ए तेमनी मुड़ी परत करवा मा आवी जशे डिबेंचर अमुख समयनी मुदद बात परत करी शकाइ छे डिबेंचर द्वारा उभी करेली मुड़ी भागीदार मुड़ी नती द्यान आप जो ए भागीदार मूडी न होए पर अंतु ते लोन मूडी होए छे डिबेंचर मा नाणा रोकनारा धन्दार ना भागीदारों नथी पन लेंड़ दारों घणाई छे तो डिवेंचेर मां नाणा रोक नाराओने आपणे भागीदार नथी पन लेनदार तरीके ओडखावां आवशे पेड़ी नफो करे के न करे ते उने निश्चित दरे नियमित व्याज चुकबवो पड़े छे कारण कि थड पार्टी छे एंब बहार लोकोँ छे तो एम ने तो एम नो व्याज अपने आप आमा अशाइज को पड़ें , पोताना मालिकोम इक्वेटी तरीके नियों और ये आपणे व्याज हरे पाप ने PhD आते आप नो पोलोक hm कंपणीना कपणीना नफा साथे कोई सब्बंध नदी बार ना लोको है तो इस थमने पूच्छ नइए कि तुमने नफाच थायों किन नुक्षान थायों। एमने तमनों व्याजनी जर पर ठेरूल छे ए वोल से तम्हें व्याज अबी दो नभ रफो छे के नुकसान छे तम्हारों लुकाओ ए अमारी कोई पंदो न थी डिवेंचर ना लक्षनों जो ये केम ओचो होए छे, एम ने काशू जोखम नती होए छे, एटले एमनो व्याद नोदर ए ओचो होए छे, अन्ने कमपनी ए निष्चित डिसाइड करवो छे, कि कमपनी आँ जे अमाउंट डिसाइड करे ओ छे, जे परसंटेज फिक्स करे ओ छे, ए कमपनी दर वर्शे चुकव तो कोईपन कमपनी होए ए वधारानी परसंटेज फिक्स कर से नहीं, कारण के ए ने लांबा समय नो विचार कर छे, चोकस तारी परत, तो एमने तो एनो वर्श मर्शेच, ओच्छू जोखम, केम ओच्छू जोखम? ओच्छू जोखम एटले के एमनो डिविडेंट नो दर दर वर्शे अने जारे कमपनी समेटवामा आवशे त्यारे पन एमनो जे अमाउंट छे, ए तो एमने मढशे ज मढशे, कारण के ए थोड़ पाटी छे, बाहर ना लोको छे, बाहर ना लोको नू लोन तमे राखी ना शको तमारी पासे, एक्विटी माटे के एम फिक्स निक तो एनो फरक ना थी परतो, पंड जारे थर्ड पाटी आवे, एटले के लोन वड़ा लोको आवे, लेंडारों आवे, तो एमने तो एमनों, एमनी मुडि परत करवामा आवशेज अवशे, नियम मे ताने निश्चित आवक, एबाद तमे जो इच्छो छोगे तामने नियम नथी, तो तेनी कंपणी नी संचालनमा एनो शूरोल, काई रोल नथी? आगड आपणे जो ये डिबेंचस ना प्रकारों, जेम प्रेफरेंचेज ना प्रकारों हता, एवी जरीते डिबेंचस ना पन प्रकारों होये छे. सउथी पहला फेर बदलीने आधारे, पहलो बेरर डिबेंचर आने बीजो, रजिस्टर डिबेंचर. तो पहलो जे छे बेरर डिबेंचर, एना वीशे जोईए. आप्रकार ना प्रकारी डिबेंचर चलनी ओट जेवा होये छे, नेगोशी एबल इंस्ट्रूमेंट चलनी ओट जेवा, जेए तमारी पासे, तमारा दस रूपेयान ओट तमारी पासे छे, तो ये नोट तमारों हो незाघ, जो में अधंगी लेधा औंहे, वालो ब Jeżeli आबेंच रहुडू ब्रकार नदर चलनी नोट जेवा होयी छे फेर बदली सरडता थी चलनी नोट नी जेम करी शकाएँ छे आ डिबेंचर होल्डर नू नाम कम्पनी ना चोपड़ामा नोंधवामा आवतु नथी आव आ डिबेंचर नी साथे तेनी व्याजनी कूपन चोंटाडेली होय छे जेनी पासे आ डिबेंचर होय ते तेनी मालेक गणाशे तो कम्पणी एले चोपड़ामा आवे लोकाणनों आवजे डिबेंचर होलडर होए छे एमनु नाम नोंदती नथी कारण के एग डोक्यूमेंट छे आज है डोक्यूमेंट मारी पासे कालेता मारी पासे तो एनू कोई फिक्स नथी रजिस्टर डिबेंचर आ प्रकार ना डिबेंचर होल्डरोनु नाम सर्नामू डिबेंचर क्रमांक नंबर वगेरे कम्पनी ना चोपड़ामा नोंधवामा आवे छे तेने फेर बदली करवा माटे नियत फोर्म भरीने कम्पनी ने मोकलवामा आवे छे आवा डिबेंचर नोंधायल लेला होवा थी कमपणी ना चोपड़ा चोपड़े जेनू नाम नोंधायल होए तेनेज व्याद चुकबवा मा आवे छे जो तमे एड तमारो डिब रजिस्टर डिबेंचर मने वेचवा में चोचो तो तमे वद फॉर्म भर्वू पड़शे मने फॉर्म भर्वू पड़शे कमपणी ना चोपड़ा मा नाम नोंधायल बदला शे औने पच्छी एनू प्रोसीजर आगे वद से तो फेरा डिबेंच पणी पढ़शे मने फेर बदली करवा मा कोई प्रोब्लम नाती पणि रजिस्टर डिबेंचर ने फेर बदली करवा मा एक फोर्मालिटी नो पालां करवू होय छे। પछી આમળે જોયે જામیં ગિરીને આધારે તો એવહઈ છે સાધા ડિપંચર અને ગીરો ડિબેન્ચર जामेंगिरी ने अधारे तो एव होई छे साधा डिबेंचर अने गीरो डिबेंचर साधी बेला साधा डिबेंचर विशे जाने शू आवा डिबेंचर माटे कम्पनी कोई पंड बायधारी के जामेंगिरी आपती नथी आवा डिबेंचर कम्पनी माटे मात्र देवु गणाए छे कम्पनी ने कोई मिलकत माँ डिबेंचर साथे गीरो आपपमा आवती न थी इमने अनसिक्योर डिबेंचर पन कहवा माँ आवे छे कम्पनी नियत समय मरियादा माँ निश्चित व्याद चुकवे छे जो कम्पनी डिबेंचर इश्चु करें अनसिक्योर डिबेंचर है जे कम्पनी होए जे मोटी कम्पनी होए जे नो गुडविल मार्केट माँ बढ़ारे होए कारण के ए लोको कोई असेट गिरवी माँ आपती न थी एटले एमना पर विश्वास ए वधारे होगू जो ये तोज लोकों एना डिबेंचर मा रोकान करशे तो जे कम्पनी जारे कम्पनी कोई पंड असेट एटले के कोई पंड मिलकत डिबेंचर सामें गिरवी न रखे नौर्मल इशू थाए गिरो डिबेंचर मा आपने जो ये तो कम्पनी 10 लाक ना डिबेंचर इशू करे तो सामें 10 लाक नी मिलकत एक गिरवी रखे कोना माटे आ डिबेंचर होल्डर होने तेमनू अमाउंट चुकबवा माटे कम्पनी मिलकत पर आवा डिबेंचर होल्डर होए अग्रहक ढरावे छे आवी बोज स्थिर अस्थिर प्रकार्नी होई शके छे तो ए मिलकत तमें भेची नथी शको कारण के ए तमें कोना माटे राखे ली छे ए तमें डिबेंचर होल्डरों ना माटे राखे ली होई छे परतना आधारे redeemable debenture और non-redeemable debenture redeemable debenture यह कया debenture होए यह अमाउंट होए यह आपड़े थोड़ा अमुक समय मा आपड़े यहने redeem करी देए यह पाचिवापी देए और non-redeemable debenture गया होए यह अमाउंट आपड़े आपता नथी मूड़ी परत करवा मा आवे नहीं रूपांतर ने आधारे सम्पून रूपांतर पातर debenture, बिन रूपांतर पातर debenture, और आंशेत रूपांतर पातर debenture, debenture ज्यारे शेर्स माँ कन्वर्ट थाई शके, ज्यारे टोटल अमाउंट अफ डिबेंचर, इटले कि 100 रूपांतर ना debenture हता, अने ए 100 रूपांतर पातर आपड़े 100 रूपांतर ना equity share मा, अत्वा 10 रूपांतर ना equity share मा, जे पांड होए एमां convert करी शके, ते सम्पून रूपांतर पातर debenture कहवामा आवे छे, अने बिन रूपांतर पातर जे ने convert करी शके नहीं, अने अंशित रूपांतर पातर शू थायो अंशित रूपांतर पातर एटले के 100 माथी, 100 रूपिया माथी 50 ना convert थाशे अने 50 ना इडिबेंचर अज रशे अत्वा 50 ना पाइसा आपवामा आवी जसे, ओके तो संपूर्ण एटले के संपूर्ण एटले के completely convert थाई शके बिन रूपांतर पातर एटले के redeem क्या करता टाइम, यहने कोईपन convert करवामा आवी जसे, कोने डिबेंचर होल्डर होने, अने अन्शित तेटले के, अमुकम्माउंट convert थाशे, और अमुकम्माउंट convert थावामा थाशे नहीं आथेया आपणा डिबेंचर्स ना आथेया आपणा डिबेंचर्स ना प्रकारों, हवे आपणे शेर और डिबेंचर वच्चे ना तफावत ने जोईशू शेर, कम्पणी पोतानी मूडी ने नाना ना भाग मा वेंची शके छे आथ दरेक भाग ने शेर कहवामा आवे छे कम्पणी जे नाना उछी ना मेडवे छे ते नाना ना दरेक भाग ने डिबेंचर कहवाए छे कमपणीना देवादार करीके उडखवाम आ वेछे तो शेर होल्डरोंने जी रिटन आपए तेने व्याज कै वामा आवे छे डिविडेंट एटले equity औने preference share नो return औने व्याज एटले की debentures debenture पर व्याज आपपामा आवे छे औने dividend आपपामा आपतो नथी interest आपपामा आवे छे interest on debentures फरजियाद तो equity share एए issue करवू ए कोई पन दरेक company माटे फरजियाद होए छे औने debenture ए फरजियाद फोटो नथी चोथो तफावत नो मुद्धो छे मूडी औने loan तो share capital मतलब जे share नो amount होए छे ए कंपनी माटे नी मूडी छे औने debenture माटे नो जे amount छे ए कंपनी माटे नो loan छे धारन करता share holderो कंपनी ना सब्यो एटले के मालिक गणाए छे एटले आप्रे आगड़ जोयू औने debenture holderो ए कंपनी ना लेवादार गणाए छे अधिकारो शेर holderो ए कंपनी मा मालिक होवा थी विशार अधिकार होए छे औने debenture holderो ने ओचु अधिकार होए छे मरियाधित मताधिक अधिकार तो होतोज नथी अने शेर माँ equity ने मताधिकार होए छे संपूर्ण मताधिकार पन प्रेफरेंस ने ओचु मताधिकार एटले के जे वस्तों माँ M ने फरक पड़े छे एवु जदिकार होए छे गीरो तो शेर माँ कोई पन गीरो आपवोच जरूरी न थी पन डिबेंचर बे प्रकार ना छे साधा अने गीरो तो गीरो माँ तमने इटले के कंपनी ये शो करशे कंपनी ये कोई पन मिलकत अगिर वी राख शे शे अने डिबेंचर वचे नों तफावत अहिया समाप्थ थाए छे आज नी साथे आपनों आ एकम पन समाप्ध थाए छे त्रियार ना पची आपने बी जो एकम जो इशू आने विशाय ने आगर समझीशू आज ना लेक्चर मा इत लूँच आभाव